हाई प्रेंट्स आप सभी को बाला जी रेसिपी सेंड परस में स्वागत करती हूँ आज मैं आपको कीरा की सांबर बरना सिका दूंगी इसके लिए चाहिए एक बड़ा बौल तोर दाल, करी लीवस, इमली, हल्दी का पौडर, लाल मिर्ची का पौडर, सांबर पौडर, दो बड़ा वाला टमाटो, एक पैस, और गार्लिक, अब हम कीरे को बड़ा साइज में कट कर देते हैं, कट करने के बाल, कुकर में थोर दाल डाल के, दो बार दो के उसे, एक कीरे को उसमें डाल कर, हम दो विशल के लिए ग्यास में रखते हैं, ये कडाई लेकर उसमें 3-4 चमस तेल डालते हैं, उसमें मस्टर सीड्स पठने के लिए डालते हैं, मैं तो 18 लोगों के लिए सांबर बना रही हूँ, इसलिए मैंने बड़ा वाला कीरा लेकर इसमें डाल रही हूँ, तोड़ी सी मस्टर सीड्स डाल रही हूँ, ढ बना कीरिण हैं, आए पोपड़ी Church स्वेँ देट और उसमें डाया हूँ, व λέ अ, Ĥोड़ींते हूँ, तोड़ींते हूँ, देखिए अब मस्टर्ड सीर सो पट रही है इसमें में देखिए पहले में गार्लिक डाल रही हूँ बाद में ओनियन डाल रही हूँ बाद में टमाटो को भी इसमें डाल कर प्राई करना है अच्छी तरह से प्राई हो जाने के बाद प्राई होने लेगी है अच्छी अच्छी तरह से अच्छी तरह से प्राई हो हाँ अटेखिए टूशी तरह से लेगी है बादेग थाएब प्राई है प्राई है कि थोड़ा सा पानी डाल के एक बॉइल के लिए रख देते हैं बात में इसमें हम हल्दी का पाउडर लाल मिर्ची का पाउडर दो चमाच सांबार पाउडर तीन चमाच कोरियांडर लिवस तोड़ा सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से मिक्स हो जाने के बाद हमने दो विशल कुकर में कीरा को और तोरदाल को रखेते हैं उसको हम इस सांबार का मिश्रण मिक्स कर देते हैं मैंने कीरा को बड़ा इसलिए कट करने के लिए बोली हूँ क्यूंकि तोरदाल के साथ एक एक बार क्या हो जाता है कीरा सब मेल्ट हो जाता है इसलिए बड़ा पीस करके इसमें डाले तो कुछ नहीं होगा वह ऐसा ही रहता है अब हम इसमें दो चमच नमक डाल रही हो इंबली का रस डाल रही हो तोड़ा सा गुड़ इसमें डाल रही हूं वन टेबल स्पून अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करके ग्यास में उबलने के लिए रख देते हैं देखिए अब सामबर तो अच्छी प्लेवर से उबलने लगा है एरा इस के साथ बहुत अच्छा रहता है देखिए अब मैं इसको सरू करने वाली हूं देखिए कुकरवे डालने के बाद भी एक कीरा तो नहीं मेल्ट नहीं हुआ है तो वह इसा ही इसलिए मैंने बड़ा प्यूस करके इसमें डाली हूं देखिए अब मैं इसे सरू करने वाली हूं यह रैस के साथ बहुत अच्छा कांबिनेशन है गरम रैस के साथ गरम सामबार तो दोड़ी सी गी लगाके काने से बहुत तेश्टी होता है प्रेंट्स आप सभी को यह मेरा डिश पसंद आया तो मेरी चानल को सब्सक्राइब करो लाइक करो और शेर करो तेंक यू देखिए अब मैं सामबार भी इधर डाल रहे हूं यह देखिए करका करना से बाल रहे हूं यहाओ टू कर दोता है क्या करता है आपको कहांदू